अगर कर लेंगे धनतेरस के दस उपाय, फ़ौरन दूर हो जाएगी आपके घर से धन की किल्लत। दोस्तों, धनतेरस भगवान धन्वंतरी की पूजा के समय धन धान्य की वर्षा करने वाला त्यौहार है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो अब मैं आपको बताने वाली हूँ, शेयर करने वाली हूँ धनतेरस पर करने वाले कुछ बहुत ही मैजिकल उपाय जिनको करके आप अपने घर से आर्थिक तंगी को दूर कर सकते हैं, पैसे की कमी को दूर कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। धनतेरस के दिन से ही दिवाली पर्व की शुरुआत हो जाती है। इस दिन से देवी देवताओं की पूजा विधि विधान से करने से घर में सुख, शांति, तरक्की और संपन्नता आती है। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन समुद्र मंथन के दौरान देवताओं के चिकित्सक भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। धनतेरस भगवान धन्वंतरी की पूजा के साथ धन धान्य की वर्षा करने वाला त्यौहार है। धनतेरस के दिन धन प्राप्ति और कष्टों को दूर करने के लिए विशेष अचूक उपाय किए जाते हैं। पहला उपाय इस प्रकार है, धनतेरस के दिन भगवान कुबेर की पूजा की जाती है और उनकी दिशा उत्तर मानी जाती है, इसलिए धनतेरस के दिन नकदी उत्तर दिशा में ही रखें। ऐसा करने से आपको धन लाभ होगा। दूसरा, धनतेरस पर अपने घर या दुकान की तिजोरी या गल्ले पर लक्ष्मी जी का ऐसा चित्र लगाना चाहिए जिससे माँ लक्ष्मी कमल पर धन वर्षा की मुद्रा में बैठी हो और दो हाथी सूंड उठाए नजर आ रहे हो। ऐसा करने पर हमेशा तिजोरी में माँ लक्ष्मी का वास होता है। तीसरा, शुभ मुहूर्त में इस दिन बाजार से ग्यारह गोमती चक्र ले आएं और इन पर चंदन लगाकर लक्ष्मी पूजन करें और लक्ष्मी मंत्रों का जाप करें। इससे आपके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी, आर्थिक तंगी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। चौथा इस प्रकार है, माता लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए धनतेरस पर नई झाड़ू घर में लाना बेहद समृद्धिदायक माना गया है। झाड़ू से साफ सफाई होती है और स्वच्छ घर में भी लक्ष्मी माँ का निवास होता है और लक्ष्मी माँ ऐसे घर में निवास करती है सदा के लिए। पांचवा उपाय इस प्रकार है, धनतेरस के दिन चांदी खरीदने की प्रथा है। यदि संभव ना हो तो कोई बर्तन खरीदे। मानता के अनुसार यह चंद्रमा का प्रतीक है जो मन को संतोष और शीतलता प्रदान करता है। एक बात हमेशा याद रखें, बर्तन जो है आपने पीतल का खरीदना है या कांसे का खरीदना है तो बहुत ही शुभ माना जाता है। छठा उपाय इस प्रकार है, माँ लक्ष्मी और भगवान कुबेर को प्रसन्न करने के लिए इस दिन पूजन के बाद रात को केसर या हल्दी से रंगे हुए इक्कीस चावल के दाने लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी में या पैसे रखने वाली जगह पर रखना चाहिए। दाने चावल के टूटे हुए ना हो, ऐसा करने से समृद्धि आती है। सातवां उपाय इस प्रकार है, धनतेरस के दिन आपको माँ लक्ष्मी के श्री यंत्र को स्थापित करना चाहिए, उसकी पूजा करनी चाहिए। दिवाली तक पूजा करने के उपरांत आप इसे घर या ऑफिस की उत्तर दिशा में रख दें या दीवार पर लगा दें। ऐसा करने से आपको माँ लक्ष्मी की कृपा अवश्य प्राप्त होगी।
आठवां उपाय इस प्रकार है, अगर आपको किसी भी प्रकार का भय रहता है या फिर आप अपने शत्रुओं से परेशान हैं तो आप धनतेरस के दिन हनुमान जी के आगे चमेली के तेल का दीपक अवश्य जलाएं और इसके अलावा ग्यारह पीपल के पत्तों पर श्री राम लिखकर उसकी माला बनाकर चढ़ाएं। वहीं बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें, बहुत अधिक लाभ होगा। नौवां उपाय इस प्रकार है, धनतेरस पर रात को दक्षिण दिशा में यम का दीपक अवश्य जलाएं। ऐसा करने से अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है और निरोगी शरीर हमेशा के लिए होता है। रोग शरीर के पास भटकने भी नहीं पाता है। दसवां उपाय इस प्रकार है, यदि आपको या आपके परिवार में स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है तो आप धनतेरस के दिन अन्न और दवाइयों का दान अवश्य करें। ऐसा करने से आपकी सेहत संबंधी समस्या जल्दी समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, एक अन्य उपाय और बता रही हूँ मैं। इसके अलावा आपको इस टोटके को करके आपने अपनी ज़िंदगी से आर्थिक तंगी को दूर कर देना है और आपकी ज़िंदगी से आर्थिक तंगी और पैसों की कमी हमेशा के लिए दूर होगी। इस टोटके को अपनाकर मात्र पाँच रुपये में आप अपनी आर्थिक परेशानी को दूर कर सकते हैं। आप धनतेरस के दिन पाँच रुपये की साबुत धनिया खरीदें और माता लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी के सम्मुख रख दें। इसके बाद अपनी मनोकामना बताकर कुछ धनिया बगीचे में बो दें और कुछ को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से जल्द ही जल्द आपकी आर्थिक परेशानी दूर हो जाएगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि दिवाली का आरंभ धनतेरस के दिन से हो जाता है। अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने के लिए, खुद को कर्ज से मुक्त करने के लिए आप धनतेरस के दिन पाँच रुपये के दिए खरीद कर लाएँ। खैर, पाँच रुपये के तो नहीं मिलते हैं, लेकिन आप दिए खरीद कर लाएँ और घर के बाहर दीप वाला बनाकर जलाएं। दीपमाला बना लें उन दीपकों की और घर के बाहर दीपमाला बनाकर जलाएं। ऐसा करने से न सिर्फ आपको कर्ज से मुक्ति मिलेगी बल्कि साथ ही अकाल मृत्यु का भी भय नहीं रहेगा। माता लक्ष्मी को बताशे का भोग अवश्य लगाएं। हिंदू धर्म के सभी शुभ कामों में बताशे का प्रयोग भोग के रूप में किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार बताशा माता लक्ष्मी को सबसे प्रिय भोग है। माँ की हर पूजा में बताशे का प्रयोग किया जाता है। धनतेरस की पूजा में भी माँ लक्ष्मी के बताशों का भोग लगाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। इससे आपकी तिजोरी में कभी धन धान्य की कमी नहीं रहती है। अगर आप तिजोरी में उल्लू की तस्वीर लगाते हैं, इससे भी बहुत फ़ायदा मिलता है। ऐसी मानता है कि देवी लक्ष्मी को वाहन उल्लू नकारात्मक ऊर्जा का नाश करता है। उल्लू तस्वीर को धनतेरस के दिन तिजोरी अलमारी में जहाँ धन रखते हैं वहाँ चिपका दें। उल्लू की तस्वीर धन स्थान पर होने से धन का आगमन बढ़ता है और घर में बरकत आती है। सनातन धर्म में पूजा अर्चना में सुपारी का प्रयोग भी किया जाता है। धनतेरस की पूजा में भी सुपारी का इस्तेमाल किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार सुपारी को ब्रह्मदेव, वरुणदेव, यमदेव और इंद्रदेव का प्रतीक माना जाता है। पूजा के बाद सुपारी को तिजोरी अलमारी में रखना शुभ माना गया है। इससे आपके जीवन में कभी धन धान्य की कमी नहीं होगी। तिजोरी हमेशा धन धान्य से भरी रहेगी।
दोस्तों, ये कुछ उपाय थे। मैंने वैसे दस बोला था, लेकिन दस से ज़्यादा उपाय हैं। आप इनमें से कोई एक करेंगे तो आपके जीवन से आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी, पैसों की कमी कभी नहीं रहेगी, घर जो है धन धान्य से भरा रहेगा। ये वीडियो यहीं तक थी। आगे और इस तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.